Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं जो कि आपके FACT के एग्जाम से रिलेटेड होने वाले हैं। तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे आपके Biological sciences के लिए हैं और आज हम करने वाले हैं इंजरीज और डेथ से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस। तो बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। एंड उससे पहले एक रिक्वेस्ट कि प्लीज़ इस video को सभी के साथ में शेयर कर दीजिए ताकि जितने भी स्टूडेंट्स FACT के प्रिपरेशन कर रहे हैं उन तक ये video पहुँच सके और वो लोग कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएँ। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने है वो ये है, how many types of brain death. तो जो ब्रेन डेथ होती है वो कितने टाइप की होती है? तो ब्रेन डेथ को हम तीन तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं। एक होती है आपकी कॉर्टिकल डेथ, दूसरी होती है आपकी ब्रेन स्टेम डेथ और तीसरी तरह की होती है इन दोनों का ही कॉम्बिनेशन। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ these, जहां पर आपकी cortical death, brain stem death और इन दोनों का कॉम्बिनेशन, ये तीन तरह की डेथ होती हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो आपकी कॉर्टिकल डेथ है और जो ब्रेन स्टेम डेथ है ये है क्या। सो कॉर्टिकल डेथ एक टाइप की डेथ होती है ब्रेन की, जहाँ पर जो आपके ब्रेन का कॉर्टेक्स वाला पोर्शन होता है वो काम करना बंद कर देता है, वो डैमेज हो जाता है, वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो जब आपके ब्रेन का कॉर्टेक्स वाला पोर्शन काम करना बंद कर देता है तो उसको हम बोलते हैं कॉर्टिकल डेथ। यहाँ पर जो ब्रेन स्टेम अवेलेबल होता है, जो कि आपके ब्रेन का ही पार्ट होता है, वो इंटैक्ट रहता है। जो भी पेशेंट रहता है जो कि सर्वाइव कर रहा होता है उसके ब्रेन स्टेम में कुछ दिक्कत नहीं हुई होती है, लेकिन उसका कॉर्टेक्स डैमेज कर चुका होता है। और अगर उसका कॉर्टेक्स डैमेज कर चुका है, सिर्फ ब्रेन स्टेम अभी भी सही सलामत है, तो भी वो इंडिविजुअल सर्वाइव कर सकता है इंडिपेंडेंटली, if अगर उसको सफिशिएंट न्यूट्रिशन दिया जाता रहे टाइम टू टाइम सही तरह से। तो नेक्स्ट जो है आपकी, उसको हम बोलते हैं ब्रेन स्टेम डेथ या फिर ब्रेन डेथ, क्योंकि जो कॉर्टिकल डेथ है वहाँ पर सिर्फ आपके कॉर्टेक्स का डैमेज हुआ है, उसकी डेथ हुई है, और वहाँ पर उस कंडीशन में कुछ ऐसी पॉसिबिलिटीज़ होती हैं जहाँ पर हम इंडिविजुअल को जो भी सर्वाइव कर रहा है उसको हम बेसिकली बचा सकते हैं, उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन देते हुए। और ब्रेन स्टेम डेथ में क्या रहता है कि जो भी इंडिविजुअल का ब्रेन स्टेम जो है वो काम करना बंद कर चुका है, तो उस इंडिविजुअल में वो पूरे ब्रेन की ही डेथ हो जाती है। तो इसी वजह से इसका दूसरा नाम दे दिया गया है ब्रेन डेथ। अब इसमें होता क्या है, जब कोई भी person, when a person on an artificial life support system और machine no longer has any brain functions, जहाँ पर जो भी इंडिविजुअल है उसके जो ब्रेन के फंक्शंस हैं वो सारे के सारे काम करना बंद कर देते हैं जो कि आपके ब्रेन स्टेम के थ्रू करवाए जाते हैं। तो ब्रेन स्टेम की डेथ मतलब कि पूरे के पूरे ब्रेन की डेथ, और इसका मतलब क्या हुआ, जो आपका पूरा ही ब्रेन है तो उसके सारे ही फंक्शंस पूरी तरह से रुक जाएंगे, जो इसको हम बोलते हैं brain stem death. And this means they will not regain any consciousness और able to breathe without support. A person whose brain stem death और brain death is legally confirmed as death. तो अगर किसी भी इंडिविजुअल का ब्रेन स्टेम ने काम करना बंद कर दिया है, इस तरह की कंडीशन आ गई है, तो उसको हम लीगली कंफर्म कर सकते हैं कि उस इंडिविजुअल की डेथ हो चुकी है। लेकिन कॉर्टिकल डेथ में ऐसा हम नहीं कह सकते हैं। आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, और यहाँ पर आपको बताना है what are the postmortem changes are seen in eye. तो जब किसी भी इंडिविजुअल की डेथ हो जाती है तो उसके बाद में यानी कि पोस्टमार्टम जो बॉडी में चेंजेस आपको नज़र आते हैं वो तीन तरह से हम क्लासीफाई कर सकते हैं। एक होता है इमीडिएट चेंजेस, दूसरे होते हैं अर्ली चेंजेस और तीसरे होते हैं लेट चेंजेस। तो इमीडिएट चेंजेस का मतलब होता है यहाँ पर आपका सर्कुलेटरी, रेस्पिरेटरी और जो आपका ब्रेन स्टेम, ब्रेन बेसिकली रहता है, जो इनसेंसिबिलिटी रहती है, तो जब इन सारी चीज़ों का स्टॉपेज होता है तो उसको हम बोलते हैं इमीडिएट चेंजेस। अर्ली चेंजेस में आपके आई चेंजेस आते हैं, स्किन चेंजेस, एल्गर मॉर्टिस जिसको हम पोस्टमार्टम कूलिंग भी कहते हैं, उसके अलावा पोस्टमार्टम कैलोरिसिटी जहाँ पर जो बॉडी का टेम्परेचर होता है वो कम ज़्यादा होता है, देन जो मसल चेंजेस होते हैं जिसको हम पोस्टमार्टम रिजिडिटी भी बोलते हैं, पोस्टमार्टम लिविडिटी भी आता है आपका अर्ली चेंजेस में। इसके बाद में अगर हम बात करें लेट चेंजेस की, तो लेट चेंजेस में आपका प्यूट्रिफिकेशन आ गया, ममीफिकेशन आ गया, एडिपोसियल फॉर्मेशन आ गया, और जो सेपोनिफिकेशन होता है जो कि आपका एडिपोसियल को ही हम बोलते हैं, एस्केलेटनाइजेशन आ गया, मैसरेशन आ गया। तो ये सारी कंडीशंस जो रहती हैं वो आपकी लेट चेंजेस में आती हैं। तो अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आई चेंजेस की। तो आई जो चेंजेस आते हैं ये आपके अर्ली चेंजेस के अंदर इंक्लूड करे जाते हैं। तो आई में कौन-कौन से चेंजेस आते हैं पहले तो हम वो समझते हैं। सो, जब किसी भी इंडिविजुअल की डेथ हो जाती है उसके बाद में जो उसकी आईज़ रहती हैं, तो आईज़ का सबसे आउटर पार्ट जो होता है जिसको हम कॉर्निया बोलते हैं, और उसके अंदर जो आपका प्यूपिल वाला पार्ट रहता है जहाँ से आपकी जो, जो भी रेज रहती हैं, लाइट रेज, वो आपके आईज़ के अंदर एंटर करती हैं। तो इन दोनों के ही जो रिफ्लेक्सेस होते हैं वो काम करना बंद कर देते हैं, यानी कोई भी तरह का रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्स आपको कॉर्निया और प्यूपिल में नहीं देखने को मिलेगा। जो स्क्लेरा रहता है उसमें डिस्कलरेशन देखने को मिलता है। जो आपकी, अ, आइज़ के अंदर विट्रस ह्यूमर रहता है उसका जो केमिकल उसमें अवेलेबल होते हैं उसमें कुछ चेंजेस देखने को मिलते हैं। आई बॉल जो रहती है पहले फ्लैसिड हो जाती है एंड then वो धीरे धीरे करके श्रिंक होना स्टार्ट करती है। तो ये कुछ आपके बेसिक से आई में चेंजेस देखने को मिलते हैं।
अब यहाँ पर ऑप्शंस को देखते हैं तो इसमें पहला लिखा हुआ है कि आई बिकम्स फ्लैसिड, जो आई बॉल रहती है वो फ्लैसिड हो जाती है, तो ये बिल्कुल सही है। देन ब्राउनिश कलरेशन, डिस्कलरेशन होता है स्क्लेरा का, तो ये भी बिल्कुल सही है। देन जो आपका विट्रस ह्यूमर रहता है इसके अंदर जो पोटेशियम आयन अवेलेबल होता है इसमें इंक्रीमेंट होने लगता है, तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। यानी कि ऑप्शन नंबर वन, टू, थ्री तीनों ही सही है। तो इस अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four, all of these. अब यहाँ पर आपका कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर लिखी हुई है, इसको आप देख लीजिए। कोई भी आपका रिफ्लेक्स एक्शन नहीं होता है कॉर्निया और प्यूपिल में आफ्टर डेथ। कॉर्निया जो रहता है वो डेक मतलब थोड़ा सा डस्की हो जाता है, वो क्लाउडी सा नज़र आया, मतलब थोड़ा सा वो ओपेक हो जाता है, उसमें जो वाइटनेस होती है वो बहुत ज़्यादा होने लगती है, क्योंकि अगर आप नॉर्मल देखें तो कॉर्निया जो रहती है वो बहुत ट्रांसपेरेंट होती है, बट आफ्टर डेथ वो धीरे धीरे करके ओपेक होना स्टार्ट हो जाती है after two hours of death. उसके अलावा यहाँ पर, अ, जो आईज़ रहती हैं वो फ्लैसिड होने लगती हैं, मतलब पहले वो फ्लैसिड होती हैं, पहले वो एक्सपैंड करती हैं, देन वो ऑर्बिट में धीरे धीरे करके वो श्रिंक होने लगती हैं, तो ये चीज़ हो गया। उसके बाद में एक कंडीशन होती है ट्रैकिनॉयर। तो ट्रैकिनॉयर जो कंडीशन होती है ये आपके ऑक्यूलर यानी कि जो आई बॉल्स होती हैं उसमें देखने को मिलती है आफ्टर डेथ। इसमें होता क्या है, जो आपकी स्क्लेरा होता है, जो कि स्क्लेरा का जो एक्सपोज्ड पार्ट होता है उसमें आपको ब्राउनिश डिस्कलरेशन देखने को मिलेगा जब आईलिड्स जो होती हैं वो क्लोज नहीं होती हैं डेथ के बाद, मतलब डेथ के बाद भी जो आईलिड्स हैं किसी इंडिविजुअल की वो अगर क्लोज नहीं हुई हैं तो उस कंडीशन में आफ्टर टू टू थ्री इयर्स यानी कि टू टू दो से तीन घंटे तक अगर आपकी आई आईलिड्स जो है वो ओपन ही हैं तो उस कंडीशन में जो आपकी स्क्लेरा रहती है वो ब्राउनिश डिस्कलरेशन शो करेगी। तो ये कंडीशन आपकी ट्रैकिनॉयर कहलाती है। और ये होता क्या है, क्यों है बेसिकली, क्योंकि जो सेलुलर डिब्रीज होती हैं, जो डस्ट होता है वो सारा का सारा उसमें सेटल कर जाता है, इसकी वजह से इसमें ये चेंजेस देखने को मिलता है। एंड ये स्टार्टिंग में येलोइश रहता है टू स्टार्ट, देन फिर रेडिश ब्राउन एंड फिर धीरे धीरे करके dark brown and then last में ये ब्लैक हो जाता है। तो ये कुछ हो गया आपका eye changes related important points. उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, what do you mean by contusion. Contusion का क्या मतलब होता है? सो कॉन्ट्यूजन को हम मेडिकल टर्म में कॉन्ट्यूजन बोलते हैं। बेसिकली जो ब्रूज होता है उसका मेडिकल टर्मिनोलॉजी होती है कॉन्ट्यूजन। तो आपका स्टेटमेंट वन बिल्कुल सही है कि जो मेडिकल टर्मिनोलॉजी है उसको हम ब्रूज के लिए मेडिकल टर्मिनोलॉजी यूज़ करी जाती है, उसको हम कॉन्ट्यूजन बोलते हैं। सेकंड भी सही है, यहाँ पर ब्लड कैपिलरीज होती हैं वो इन, आपकी डैमेज हो जाती है, जिसकी वजह से उस पर्टिकुलर, अ, जहाँ पर भी इंजरी कॉज हुई होती है वहाँ पर की जो स्किन रहती है वो बहुत डार्क कलर में नज़र आती है, बहुत रेडिश या ब्लैक सी आपको नज़र आती है, क्योंकि वहाँ पर जो कैपिलरीज होती हैं उसमें डैमेज की वजह से जो ब्लड रहता है वो बाहर निकल के उसमें धीरे धीरे से क्लॉट बनने लगता है, तो ये कंडीशन हो जाती है। यहाँ पर जो स्किन रहती है वो जनरल कंडीशंस में डैमेज नहीं होती है, जितना भी डैमेज होता है वो इंटरनली होता है।
तो इस अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि बोथ ए एंड बी दोनों के दोनों सही हैं और स्किन यहाँ पर टॉर्न नहीं होती है, तो आपका फोर नंबर नहीं हो सकता। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे पूछा गया है इंजरी को कौन से सेक्शन के अंडर डिफाइन करा गया है। तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है, जो आपका सेक्शन फोर्टी फोर है आईपीसी का, इसके अंडर इंजरी को डिफाइन करा गया है। सारे के सारे सेक्शंस आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, बेसिकली जो कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आपके एग्जाम से चार पाँच दिन पहले मैं एक पूरा वीडियो बना दूंगी जहां पर पूरी लिस्ट होगी, जहां पर जो भी इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं आईपीसी के, सीआरपीसी के, वो सारे के सारे इंक्लूडेड होंगे, तो वो आपको थोड़ा सा हेल्प हो जाएगी।
लेकिन
वो जो वीडियो आएगा आपके एग्जाम से अप्रॉक्स वन वीक पहले आ जाएगा, तो तब आप उसको ज़रूर से देख लीजिएगा। अभी मैं इसलिए नहीं कर रही हूँ कि अभी मैं सिर्फ जितने भी सेक्शंस हैं वो मैं सर्च आउट करने की कोशिश कर रही हूँ, तो जब मुझे सारे के सारे कंपाइल्ड फॉर्म में मिल जाएंगे तो लास्ट में मैं वो वीडियो अपलोड कर दूँगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर फोर। और यहाँ पर आपका इंजरी को सेक्शन 44 में क्या डिफाइन किया गया है वो यहाँ पर डेफिनेशन भी लिखी हुई है, आप इसको एक बार रीड कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, which of the following is not the type of thermal injury. Thermal injury का इनमें से कौन सा टाइप नहीं है। तो यहाँ पर बेसिकली आपका जो ऑप्शन है ये गलत हो गया है, ये ऑल ऑफ दीज ना होकर के नन ऑफ दीज होगा, क्योंकि ये तीनों ही आपके थर्मल इंजरी के टाइप हैं। जो आपका रेडिएशन इंजरी है जिसको हम रेडिएशन बर्न कहते हैं, ट्रेंच फुट, केमिकल बर्न, ये तीनों के तीनों आपके थर्मल इंजरी के ही टाइप हैं। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर फोर है थोड़ा सा गलत है, ये तीनों ही आपके टाइप हैं, तो इसी वजह से इसका आंसर होना चाहिए नन ऑफ दीज. या फिर यहाँ पर आप क्वेश्चन को भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ से आप नॉट हटा दीजिए कि इनमें से कौन सा टाइप है थर्मल इंजरी का, तो ऑल ऑफ दीज हो जाएगा। इस तरह से आप कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये जो आपकी इंजरीज रहती हैं दो तरह से हम क्लासीफाई कर सकते हैं। एक आती हैं आपकी मैकेनिकल इंजरीज, दूसरी आती हैं आपकी थर्मल इंजरीज। तो मैकेनिकल इंजरीज की बात करें तो जहाँ पर किसी ना किसी वेपन या कोई भी ऐसा टूल यूज़ हो रहा है जिसकी वजह से आप किसी भी दूसरे मतलब किसी भी इंडिविजुअल को इंजरी कॉज हो रही है, तो उसको हम बोलते हैं मैकेनिकल इंजरी। यहाँ पर ऑप्शन में क्या क्या है, बेसिकली ये कौन कौन सी होती हैं, तो ये आपका स्पेलिंग गलत है, एब्रेजन होगा ये। तो एक तो हो गया आपका एब्रेजन, सेकेंड है contusion, laceration, incised, stab, firearm and fracture और डिसलोकेशन। तो ये सारे के सारे आपके होते हैं मैकेनिकल इंजरीज। नेक्स्ट अगर हम बात करें थर्मल इंजरीज की, तो थर्मल इंजरीज के अंदर आता है आपका इंजरी ड्यू टू हीट, जिसको हम दो तरह से क्लासीफाई करते हैं, जहाँ पर आपका जब बोन को हीट बहुत ज़्यादा हो जाती है तो वो आपकी डैमेज होता है, और दूसरा होता है आपका स्कैल्ड्स। तो स्कैल्डिंग जो रहती है वो मैंने अभी कुछ एक ही दो वीडियो पहले आपको बताया था, तो उम्मीद करती हूँ आपको स्कैल्डिंग पता होगा, स्कैल्ड क्या होता है। नेक्स्ट आपका है ड्यू टू कोल्ड। तो ड्यू टू कोल्ड की वजह से क्या क्या होता है, frost bite, frost nip, trench foot and immersion foot. अब ये ये फ्रॉस्ट बाइट है, फ्रॉस्ट निप है, ये क्या होता है ये भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, तो इस वजह से यहाँ पर मैं रिपीट नहीं करूँगी। नेक्स्ट है आपका केमिकल बर्न। जब इंजरी किसी ना किसी केमिकल की वजह से होती है और केमिकल जो है हीट प्रोड्यूस करता है, तो कोई भी केमिकल जनरली स्किन के आने पर आपका हीट ही प्रोड्यूस करेगा, जिसकी वजह से बर्निंग जैसा कंडीशन हो जाती है, तो उसको हम केमिकल बर्न कहते हैं। तो ये भी थर्मल इंजरी में ही इंक्लूड होगा। नेक्स्ट है आपका रेडिएशन बर्न, जहाँ पर कोई ना कोई तरह की रेडिएशन वेव्स जो रहती हैं उनका यूज़ होता है, उसके थ्रू इंजरी होती है, जैसे कि आपकी एक्स रेज हो गई, यूवी रेज हो गई, तो ये सारी की सारी आपकी थर्मल इंजरी में आएगा। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिक बर्न, जहाँ पर जो इलेक्ट्रिसिटी होती है उसकी वजह से बर्निंग कॉज होती है। देन लाइटनिंग बर्न्स, जो आपका बारिश वगैरह के टाइम पर आपके स्काई में बहुत सारी लाइटनिंग होती है तो वो लाइटनिंग बर्न हो गया। देन EXPLOSIVES बर्न, जहाँ पर एक्सप्लोसिव मटेरियल यूज़ होता है उसके थ्रू जब आपकी इंजरी कॉज होती है, तो ये सारे के सारे हो गए आपके थर्मल इंजरीज के टाइप्स। तो ये सारे ही थर्मल इंजरीज के टाइप्स को बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा। उसके बाद में नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, what is the medico legal classification of injury. Injury का जो मेडिको लीगल क्लासिफिकेशन है वो क्या है? तो यहाँ पर ब्रूज और एब्रेजन अगर बात करें तो ब्रूज और एब्रेजन जो है कोई पर्टिकुलर आपका इंजरी का क्लासिफिकेशन नहीं, क्योंकि अभी हमने जस्ट थोड़ा देर पहले पढ़ा था मैकेनिकल इंजरीज, तो वहाँ पर आपके बहुत सारे टाइप्स की थी। तो जहाँ पर आपका इंसीज्ड भी आ रहा था, लेसरेटेड भी आ रहा था, ब्रूज भी था, एब्रेजन भी था, तो ये जो आप, आपका ऑप्शन नंबर टू और थ्री है ये आंसर नहीं हो सकते, क्योंकि ये आपका मैकेनिकल के अंदर ही आते हैं, तो ये कोई पर्टिकुलर क्लासिफिकेशन नहीं है, तो टू और थ्री तो हो नहीं सकता। नेक्स्ट जो है आपका ऑप्शन नंबर वन, तो ये सिंपल इंजरी और ग्रीवियस इंजरी, तो मेडिको लीगल क्लासिफिकेशन जो है ये बिल्कुल सही हो जाता है, जहाँ पर सिंपल इंजरी और ग्रीवियस इंजरी, इसको आपको इंजरीज को दो तरह से क्लासीफाई करते हैं। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। बाकी यहाँ पर कुछ और भी क्लासिफिकेशन है, इसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक तो कितनी सीवियर है कोई भी इंजरी, उस बेसिस पर हम क्लासीफाई करते हैं सिंपल इंजरी या फिर ग्रीवियस इंजरी, या फिर जो डेथ है वो किस तरह से, मतलब डेथ के पहले हुई है, डेथ के बाद हुई है, तो उस अकॉर्डिंग एंटीमॉर्टम या पोस्टमार्टम। नेक्स्ट कुछ आपका जो क्लासिफिकेशन रहता है टाइप कह सकते हैं, तो वहाँ पर सुसाइडल है, होमिसाइडल है, एक्सीडेंटल है, डिफेंस है या फिर फॉल्स इंजरी। फॉल्स मतलब जो फेक इंजरीज होती हैं। तो ये सारा कुछ आपका क्लासिफिकेशन हो गया। अब इसके बाद में आपका क्वेश्चन नंबर सेवन है, जहाँ पर आपसे पूछा गया है which among the following is not the type of abrasion. तो ये आपका आ जाएगा यहाँ पर एब्रेजन, जो एब्रेजन होता है उसका कौन सा इसमें से टाइप नहीं है। तो यहाँ पर जो प्रेशर है, इम्प्रिंट है और कॉन्ट्यूज्ड है, ये तीनों ही आपके एब्रेजन के ही टाइप होते हैं, जिसको हम प्रेशर एब्रेजन, इम्प्रिंट एब्रेजन और कॉन्ट्यूज्ड एब्रेजन बोलते हैं। So all are the types of abrasion. अब यहाँ पर कुछ इसका लिखा हुआ है, इसके कुछ और क्लासिफिकेशंस हैं और यहाँ पर आपका कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। तो एब्रेजन जो रहता है एक तरह का सुपरफिशियल इंजरी रहता है, जहाँ पर स्क्रैच जनरली फॉर्म हो जाता है। यहाँ पर जो ब्लीडिंग होती है वो बहुत कम होती है और लिम्फ जो रहता है आपकी बॉडी से वो एक्सक्रू आपका एक्सक्रीट करके बाहर निकल के आता है। जब लार्ज एब्रेजन रहता है वो ज़्यादा पेनफुल रहता है और यहाँ पर जो ब्लीडिंग होती है वो भी थोड़ा ज़्यादा ही होगी इन कंपैरिजन टू जब बहुत कम एब्रेजन हुआ है।
अगर हम बात करें एब्रेजन के क्लासिफिकेशन की तो इसको हम तीन तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं, scratches, grazes, pressure abrasion, imprint abrasion and contused abrasion. और उसके अलावा कुछ एब्रेजन कॉज हो रहा है तो उसको अदर की कैटेगरी में हम डाल देते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट आगे चलते हैं और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट है जहाँ पर पूछा गया है which of the following is medico legal importance of bruise. तो ब्रूज जो रहते हैं उसका मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस क्या होता है? तो यहाँ से हम एज का डिटर्मिनेशन कर सकते हैं। ये मैंने आपको अभी कुछ दिन पहले वीडियो बनाया था, वहाँ पर ही बताया था कि एज का डिटर्मिनेशन कैसे करते हैं वुंड का। तो ब्रूज अगर है तो वहाँ पर एज ऑफ वुंड आप फाइंड कर सकते हैं। अब वो अगर कोई ब्रूज कॉज हुआ है तो उस पर आप वेपन भी फाइंड आउट कर सकते हैं, इंजरी जो है वो किस तरह की है, उसका साइज़ क्या है, उसका शेप क्या है, तो उस अकॉर्डिंग आप टाइप ऑफ वेपन भी फाइंड आउट कर सकते हैं। टाइप ऑफ इंजरी किस तरह की है, मतलब कि जो ब्रूज है वो कितना ज़्यादा डैमेज कॉज हुआ है, कम कॉज हुआ है, कितना ज़्यादा सीवियर तरह से मारा गया था, तो इस तरह से आप type of injury find out कर सकते हैं। होमिसाइडल है, सुसाइडल है, ये सारा का सारा भी आप ब्रूज का एग्जामिनेशन करते हुए देख पता कर सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा all of these are the medico legal importance of bruise. अब यहाँ पर कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी लिखी हुई है, आप इसको एक बार देख लीजिए। जो ब्रूज होता है वो एक्सीडेंटल, सुसाइडल या होमिसाइडल भी हो सकता है। इस ये जो रहती हैं इसमें सेल्फ इन्फ्लिक्टेड ब्रूज जो रहता है वो बहुत ही रेयर कंडीशन में देखने को मिलता है, क्योंकि आप खुद को उतना ज़्यादा ब्रूज कॉज नहीं कर पाओगे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पेनफुल रहता है। तो इस वजह से सेल्फ इन्फ्लिक्टेड ब्रूज जो रहते हैं वो बहुत ही रेयरली देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर जो सिंपल इंजरी होती है बट उसमें कॉन्ट्यूजन, ये जनरली जो ब्रूज रहता है वो बहुत सिंपल इंजरी होती है, बट अगर कॉन्ट्यूजन आपके हार्ट के ऊपर हो गया है तो वो इमीडिएट डेथ भी कॉज कर सकता है। उसके अलावा अगर आपकी बॉडी के ऊपर बहुत ज़्यादा मल्टीपल कॉन्ट्यूजन्स हुए हैं तो उसकी वजह से भी डेथ कॉज हो सकती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा शॉक या फिर इंटरनल हैमरेज हो जाता है और उसकी वजह से किसी भी इंडिविजुअल की डेथ भी हो सकती है। उसके अलावा जो साइज़ और शेप होता है किसी भी ब्रूज का, तो उससे आप वेपन को भी बहुत आराम से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number nine, what is the medico legal importance of laceration. जो लेसरेशन होता है उसका मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस क्या है? तो लेसरेशन में भी सेम है, आप cause of injury find out कर सकते हैं कि इंजरी किस तरह से कॉज हुई है, वेपन कौन सा यूज़ हुआ है ये भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं, एंगल ऑफ इम्पैक्ट क्या है ये भी पता कर सकते हैं। बेसिकली लेसरेशन में होता क्या है, यहाँ पर जनरली जो ब्लंट, ब्लंट एज वाले वेपन्स रहते हैं उसको यूज़ करा जाता है, जिसकी वजह से जो टिश्यूज़ होते हैं वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा एब्रेजन देखने को मिलता है यहाँ पर। उसके अलावा यहाँ पर जो भी आपका वुंड है उसका साइज़ क्या है, शेप क्या है, तो इस तरह से आप किसी भी तरह के टूल को फाइंड आउट कर सकते हैं। एंगल मतलब किस एंगल से उस टूल को अप्लाई किया गया है वो भी आप पता कर सकते हैं। कॉज ऑफ इंजरी क्या है, यानी कि आपका सुसाइडल है, होमिसाइडल है, एक्सीडेंटल है, ये भी आप लेसरेशन का एग्जामिनेशन करके फाइंड आउट कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑल ऑफ दीज। अब यहाँ पर आगे चलते हैं और यहाँ पर कुछ आपके एडिशनल फैक्ट। तो जनरली जो लेसरेशंस होते हैं वो एक्सीडेंटल कंडीशन में ही देखने को मिलते हैं, बट ऐसा नहीं है कि हर बार वो एक्सीडेंटल कंडीशन में ही देखने को मिलेगा, ये आपके होमिसाइडल की कंडीशंस में भी देखने को मिल सकते हैं। बट सुसाइडल हो ये बहुत ही रेयर कंडीशन हो जाता है। सुसाइडल कंडीशन में लेसरेशंस देखना बिल्कुल रेयर कंडीशन होती है, बट पॉसिबिलिटी होती है वन परसेंट की आप देखने को मिल भी सकता है, ठीक है। उसके अलावा जो टाइप ऑफ लेसरेशन है वो आपका इंडिकेट करता है कॉज ऑफ इंजरी एंड या फिर जो भी वेपन है उसका शेप। और यहाँ पर कोई भी फॉरेन मैटर अगर उस पर्टिकुलर वुंड में अवेलेबल है तो वो जो क्राइम है उसके सर्कमस्टांसेस क्या-क्या थी उसको भी कई बार आइडेंटिफाई करने में मदद करता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टेन और ये बेसिकली लास्ट क्वेश्चन भी है। यहाँ पर पूछा गया है इंसीज्ड वुंड की क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं। तो इंसीज्ड वुंड में बहुत फाइन शार्प कट लगता है। यहाँ पर जो कॉन्ट्यूजन होता है वो जनरल केसेस में एब्सेंट होता है, बट कुछ ऐसे भी केसेस रहते हैं जहाँ पर आपका कॉन्ट्यूजन आपको देखने को मिल भी सकता है इंसीज्ड वुंड में। उसके अलावा अ, यहाँ पर जो टिश्यूज़ रहते हैं वो टॉर्न और एब्रेड नहीं होते हैं, क्योंकि जो इंसीज्ड वुंड में जो आप वेपन यूज़ करते हैं उसकी एज जो रहती है वो बहुत फाइन रहती है, तो इस वजह से टिश्यूज़ टॉर्न और एब्रेड नहीं होंगे। तो क्वेश्चन आप, आपका जो ऑप्शन नंबर टू है ये तो हो नहीं सकता, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four, both first and third are the correct option of this answer of this question. Next आपका क्वेश्चन, अच्छा यहाँ पर कुछ एडिशनल फैक्ट भी हैं। जो एजेस होते हैं बेसिकली स्मूथ होते हैं, क्लियर कट फॉर्म करते हैं, यहाँ पर कॉन्ट्यूजन जनरली देखने को नहीं मिलता है। बट जब जो वेपन है उसकी एज तो बहुत फाइन है बट वो थोड़ा सा हैवी वेपन है और बैक साइड उसकी थोड़ा सा ज़्यादा थिक है, तो उस कंडीशन में आपको कॉन्ट्यूजन देखने को मिल भी सकता है। उसके अलावा इंसीज्ड वुंड कहाँ से आपका स्टार्ट हुआ है, एंगल ऑफ इम्पैक्ट क्या था, किस पर्टिकुलर पोजीशन पे स्टार्टिंग है, एंडिंग कहाँ पर है, ये आप फाइंड आउट बहुत आराम से कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि मान लीजिए ये एक आपका, अ, सरफेस है और आपने यहाँ से कोई इम्पैक्ट किया, कोई एक नाइफ लिया, बहुत फाइन शार्प था, उसमें एजेस थी बहुत शार्प थी, यहाँ से जब आप अप्लाई, अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर थिकनेस बहुत कम रहती है, लेकिन जहाँ से आप निकालते हैं तो वहाँ पर थिकनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो ये तर-, इस तरह से आप ये चीज़ पता कर सकते हैं कि जो भी आपका वुंड कॉज किया गया है वो इस साइड से है या इस साइड से है, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा हेल्प कर जाती है। उसके अलावा जो एंडिंग पोर्शन होता है वहाँ पर बहुत ज़्यादा डेप्थ देखने को मिलती है और डायरेक्शन भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि किस डायरेक्शन से कोई भी टूल को अप्लाई किया गया है। नेक्स्ट एक और क्वेश्चन है आपका, जो कि ये आपका लास्ट क्वेश्चन है। तो आपका यहाँ पर पूछा गया है what is the medico legal importance of incised wound. तो इंसीज्ड वुंड का मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस क्या है, अभी सब कुछ समझाया। टाइप ऑफ वेपन हम फाइंड आउट कर सकते हैं, टाइप ऑफ इंजरी हम फाइंड आउट कर सकते हैं, कॉज ऑफ डेथ भी हम पता कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four, all are correct.
यहाँ पर वही सारा कुछ लिखा हुआ है, nature of weapon find out कर सकते हैं। ये हमें एक आइडिया देता है साइट ऑफ इम्पैक्ट और डायरेक्शन ऑफ फोर्स बताने के लिए। उसके अलावा होमिसाइडल इंसीज्ड वुंड्स होते हैं, डिफेंस इंसिजन्स भी कई बार देखने को मिलते हैं जो कि आपके हैंड के अल्ना साइड पे आपको देखने को मिलता है, कई बार पाम पर भी देखने को मिलता है। और यहाँ पर जो पोस्टमार्टम इंसीज्ड होते हैं वहाँ पर आपका ये जनरली जो क्रिमिनल होता है वो क्राइम की आइडेंटिटी को छुपाने के लिए करता है, तो वहाँ पर आपके पोस्टमार्टम कंडीशंस में भी इंसीज्ड वुंड देखने को मिल सकते हैं। इतना हो गया। अब यहाँ पर हमने टोटल 11 क्वेश्चंस को कवर कर लिया है। अब ये कुछ और टाइप्स की भी आपकी इंजरीज रहती हैं, जिसमें आपका है पहला self inflicted, defence injuries, offensive injuries, unintentional injuries और फेटल और नॉन फेटल इंजरीज। तो यहाँ पर सेल्फ इन्फ्लिक्टेड जहाँ पर आप इंजरी खुद को ही कॉज करते हो, डिफेंस मतलब लड़ाई झगड़े में आप किसी से बचने के लिए कॉज कर रहे हो किसी दूसरे इंडिविजुअल को, ऑफेंसिव यानी कि बहुत ऑफेंसिव आप फील कर रहे हो तो उस कंडीशन में या तो आपने खुद को कोई इंजरी कॉज करी है या दूसरे को इंजरी कॉज करी है, तो ये हो गया। अनइंटेंशनल मतलब आपने इंटेंस बहुत गुस्सा आया, आपका मोटिव वो नहीं था बट आपसे गलती से वो इंजरी कॉज हो गई, तो वो हो गया अनइंटेंशनल। फेटल और नॉन फेटल जहाँ पर, अ, फेटल का मतलब है डेथ कॉज कर सकती है और नॉन फेटल जहाँ पर डेथ कॉज नहीं होती है। तो ये सारी कुछ अदर टाइप की इंजरीज हो गई। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक जितना भी हमने समझा है आपको समझ में आया होगा, बट फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। यहाँ पर सारे के सारे क्वेश्चंस हो चुके हैं कंप्लीट। अब मिलेंगे हम अपने अगले वीडियो में जहाँ पर जो आपके FACT के प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं उसको हम डिस्कस करेंगे, जहाँ पर आपका केमिस्ट्री वाला भी जल्दी ही हम अपलोड कर देंगे और जो फिजिकल साइंसेज वाला पेपर है उसके भी आपको जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं उनके वीडियोस भी जल्दी ही अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक है, तो अभी इस वीडियो को करते हैं एंड, बाकी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक ये वीडियो पहुंच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates and thank you so much for joining me here.